अगर आपकी डिवाइस जो है फ्लिकर कर रहा है तो केसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्फ कर सकते हैं आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सॉलुशन बताने वाला हूँ कई लोग दोस्तो इस तरीके के जो प्रॉब्लम है यहाँ पर फेस कर रहा है ठीक है उनका स्क्रीन जो फ्लिकर करते रहते हैं बार बार तो अगर दोस्तो आपको भी ऐसा है प्रॉब्लम हो रहा है तो केसे आपको फिक्स करना है क्या सॉलुशन करना है सब कुछ आपको इसी वीडियो पर जानने को मिल जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकून को क्लिक करें और अगर आप ऑनलाइन पेसा कामाना चाते तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिं सब्सक्राइब पर एपने फोन को बूट कर सकते सेफ मोट पे पर बूट कर सकते लिए फिर आप अपने मोबाईल को रिश्टार्ट करके देख सकते हैं अगर उसके बार भी प्रॉब्लम आ रहा है तो दोस्तों शार्डर या फिर हैटफॉन प्लक्राइब आए तो अनको र होगा करीब 40% आपको स्पेस क्लीन करना है अन्वांटड एप्लिकेशन को डिलेट करे को भी बैड एप्लिकेशन है इससे लिए उनको आप पहले डिलेट करे में दोस्तों वह एप्लिकेशन है जो आप अन्नोन वेबसाइट से इंस्टॉल करते हैं ठीक है तो उस तरीके का जो एप है उसको डिलेट करें डिलेट करने के बाद दोस्तों आप ये चेक कीज़े अगर आपके कोई अगर आपके मुबाइल पे ठीक है आपके फाइल मेनेजर पे की चेक करके डिलेट के तो वह सब आप यहां पर कर सकते हैं सारे सा दोस्तों आपका जो ऑटो ब्राइटनेस है उसको आप बंढ़ कर दिजी है टीक है एस थारेधे कर दीजिए उसके सोफ़ेर को डाइट करके देखिए सोफ़ेर डाइट करने के बाद दूस्तों यहां पर अगर सोफ़ेर के रिलेटे कोई इसशू है कोई भी प्राप्रॉबलम है तो फिक्स हो जाएगा लेकिन मान लेज़े सोफ़ेर अपडेट करने के बाद भी नहीं हो रहा है तो जैनरल मेनेजमेंट पे जाए और रिसेट में क्लिक करके फेक्टुरी डेटा रिसेट जरूर कर दीज़ेगा फेक्टुरी डेटा रिसेट करने के बाद दोस्तो 100% आपका प्रॉब्लेम फिक्स हो जाएगा ठीक है यहाँ पे फिक्स हो जाएगा लेकिन दोस्तों मान लेज़े फेक्टुरी डेटा रिसेट करने के बाद भी नहीं हो रहा है तो हाड़वेर फेलियर यहाँ पे हो चुका है मार रबोड इशू हो सकते यहाँ फिर हाड़वेर के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लेम हो सकते यहाँ फिर कोई शॉट सर्किट हुआ होगा आपकी डिवाइस में जिसके वजह से आपके डिस्प्ले में प्रॉब्लेम हुआ है और आपका स्क्रीन फ्लीकर कर रहा है ठीक है तो आपको simply technician या फिर किसी भी service center पर जाके वो problem solve करवाना है तो इस तरीके से दोस्तों आपका जो screen flickering problem है आप इसको fix कर सकते हैं जितना भी possible solution था मैंने आपको इस video पर देने की कोशिश की है आप follow up कर सकते हैं उमिद करते हैं आपको ये video पसने होगा Thanks for watching